Welcome to beat the street. आज हम बात करने वाले हैं अडानी ग्रुप की सबसे इम्पॉर्टेंट कंपनी जिसका नाम है अडानी एंटरप्राइज लिमिटेड। इस वीडियो में हम लोग उसके Q4 result जानेंगे और उसका करेंगे पूरा Fundamental Analysis, उसके बिजनेस को समझेंगे, इन्वेस्टर प्रेजेंटेशन, मैनेजमेंट कमेंट और यहाँ पे एफ वाई ट्वेंटी टू के लिए क्या होप है, टेक्निकल एनालिसिस करेंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न पे भी बात करेंगे और उसके वैल्यूएशंस को भी देखेंगे और यहाँ पे हमें क्या लगता है, यहाँ पे मतलब टारगेट प्राइस क्या हो सकता है, बाय करना है, सेल करना है, होल्ड करना है, short term long term target, सारी चीज़ें अडानी एंटरप्राइज रिलेटेड यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर लेंगे। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि अडानी एंटरप्राइज से अगर आपको कोई भी जानकारी नहीं पता होगी तो इस वीडियो के थ्रू आप जान लेंगे। ये एकदम डिटेल्ड इंसाइट होगा और हो सकता है ये वीडियो थोड़ा लंबा हो, इसलिए आप ये एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप अडानी ग्रुप में यहाँ पे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर है और किसी भी ग्रुप में है, अडानी के किसी भी स्टॉक में अडानी एंटरप्राइज सबसे इंपॉर्टेंट कंपनी है। चलिए, अगर सबसे पहले मैं जब भी वीडियो स्टार्ट करता हूँ तो मैं आपको बताता हूँ कि कंपनी करती क्या है। सभी लोग यहाँ पे पैसा लगाते हैं अडानी के ग्रुप्स में, बट यहाँ पे ये, ये वाली कंपनी क्या करती है, अडानी एंटरप्राइज आखिर में करती क्या है। देखिए, हम चालू करते हैं सबसे पहले एयरपोर्ट्स, जो आप सभी को पता है लगभग छः सात, छः से सात एयरपोर्ट इनके पास है, जो यहाँ पे अब एयरपोर्ट का ठेका ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस का होता है, जैसे कि मुंबई एयरपोर्ट का भी यहाँ पे अडानी एंटरप्राइज के पास है, अहमदाबाद का भी इनके पास है। फिर ये डेटा सेंटर का काम करती है। डेटा सेंटर जैसे कि हम लोग ने समझाया था कल, जो कंपनी बड़ा बड़ा अपना डेटा होती है वो कहाँ सेव करती है, उसको एक फिजिकल लोकेशन की ज़रूरत होती है, पूरा डेटा मैनेजमेंट, तो ये डेटा सेंटर का काम करती है। फ्लिपकार्ट के साथ अभी एक डील करी है जिसके अंदर यहाँ पे उनके लिए डेटा सेंटर बनाया जाएगा। फिर डिफेंस एंड एरोस्पेस का काम करती है, जिसके अंदर डिफेंस और यहाँ पे जो बेसिकली डिफेंस और एरोस्पेस रिलेटेड इक्विपमेंट्स बनाती है। एडिबल ऑयल्स और फूड्स का काम करती है, जो कि इनकी एक सब्सिडरी अडानी विलमार्ट, जिसके अंदर यहाँ पे बहुत सारे ये सारे एफ एम सी जी प्रोडक्ट बनाए जाते हैं। एग्रो, एग्रो के अंदर ये लोग क्या करते हैं, बेसिकली किसानों से सामान वगैरह खरीदते हैं, उनकी वेयर हाउसिंग, उनका सप्लाई चेन मैनेजमेंट का काम करते हैं। इंटीग्रेटेड रिसोर्स मैनेजमेंट के अंदर बेसिकली और कुछ नहीं बल्कि कोल रिलेटेड यहाँ पे बिजनेस होता है। ये लोग बाहर से कोल इंपोर्ट करते हैं और इंडिया में बड़ी-बड़ी यहाँ पे जो थर्मल पावर कंपनीज है, जैसे कि Adani Power या फिर कोई बड़ी पावर कंपनी, उसको अपना यहाँ पे कोल बेचते हैं। सोलर मैन्युफैक्चरिंग के अंदर ये सोलर पैनल बनाया जाता है। रोल रेट्रो, रोल मेट्रो और रेल के अंदर ये सब रोड्स वगैरह बनाई जाती है। अगर आप देखेंगे तो अडानी को बहुत सारे प्रोजेक्ट्स मिलते रहते हैं। वहीं पे माइनिंग सर्विसेज के अंदर कंपनी क्या करती है, बेसिकली माइंस वगैरह इनकी ऑस्ट्रेलिया और इंडोनेशिया के अंदर, तो वहाँ पे ये लोग कोल वगैरह एक्सट्रैक्ट करती हैं। और वाटर, यहाँ पे ये क्या करती है, वाटर रिलेटेड मैनेजमेंट होता है, जैसे वाटर वेस्ट मैनेजमेंट वगैरह, ये सारे इनके मेजर बिजनेस है। ठीक है, वहीं पे अगर आप जानना चाहते हैं अडानी इसके बारे में, तो ये जो कंपनी है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट कंपनी है। ये इंक्यूबेटर है। अगर आप इंक्यूबेटर का मतलब समझ गए तो मैं आपको बता, एक सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो इंक्यूबेटर क्या होता है, कि पहले कोई भी बिजनेस होता है ना, वो अडानी एंटरप्राइज में चालू किया जाता है, ठीक है। अडानी एंटरप्राइज में सबसे पहले बिजनेस चालू किया जाता है, फिर वो अगर बढ़ेगा, अच्छा होगा तो उसको डीमर्ज कर दिया जाएगा। अगर आप देखोगे अभी तक पांच कंपनीज को डीमर्ज कर दिया गया है, उसके बारे में जानेंगे। और यहाँ पे कंपनी ने भी यही कहा है कि अडानी एक इंक्यूबेशन टू द ग्रोथ है। ये पूरे ग्रुप की कोई भी बिजनेस चालू करना होता है ना, जैसे अभी अडानी लॉजिस्टिक्स चालू हुआ है, अडानी एयरपोर्ट चालू हुआ है, तो ये सारा काम पहले अडानी एंटरप्राइज में डाला जाता है, फिर जैसी वो कंपनी बड़ी हो जाती है उसको डीमर्ज कर दिया जाता है। और यहाँ पे आप इसमें यहाँ पे फिर उसका वेल्थ क्रिएशन कैसे होता है, अभी अगर आप देखोगे तो Adani Green भी पहले अडानी एंटरप्राइज का पार्ट था, तो जिन जिन के पास भी अडानी एंटरप्राइज के शेयर होते हैं ना, उनको फिर बाद में यहाँ पे उन कंपनियों के शेयर डीमर्ज करके दे दिए जाते हैं। तो ये सारी चीज़ होती है। मतलब अगर आप अडानी ग्रुप में यहाँ पे बुलिश हैं तो आप अडानी एंटरप्राइज ले लीजिए, और यहाँ पे जितने भी छोटे छोटे बिजनेस है जब वो बड़े हो जाएंगे तो उनको डीमर्ज कर दिया जाएगा। तो मान लीजिए कल को अडानी लॉजिस्टिक्स लिस्ट होता है तो आपको उसका शेयर मिल जाएगा अगर आपके पास अडानी एंटरप्राइज लिमिटेड है तो। तो ये सारी चीज़ें हैं। 25% की CAGR ग्रोथ है, मतलब यहाँ पे अगर आप देखोगे पिछले 1992 से लेके अभी तक इन लोग ने ये ग्रोथ यहाँ पे दी है CAGR ग्रोथ के अंदर। और अब हम आ जाते हैं पूरे ग्रुप की एक और जानकारी लेने के लिए। यहाँ पे अगर आपको नहीं समझ में आया तो इससे बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगा। ये है पूरा अडानी ग्रुप का यहाँ पे स्ट्रक्चर कैसे काम करती है। ये सारी जो चीज़ें हैं ये हम लोग ऑलरेडी कल डिस्कस किए थे, और ये जो है ये अलग है कंपनी। अभी अगर आप देखोगे तो ये है अपना इंपॉर्टेंट AEL। अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे इंक्यूबेटर है, एयरपोर्ट्स, रोड्स, वाटर और डेटा सेंटर, ये सारा काम होता है। और उसके अलावा यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जो ट्रांसपोर्ट वगैरह की कंपनियाँ और ये सारी कंपनियाँ हैं तो वो भी इसी के अंदर काम करती है। उसी के अलावा ये बाकी सारे पोर्ट कार्गो की वॉल्यूम्स है, जो अगर आप देखेंगे तो ये इंडस्ट्री की ग्रोथ है और ये अडानी ग्रुप की ग्रोथ है। तो आप देखोगे ना six times, two point five times, three times, one point five times यहाँ पे ग्रोथ हासिल करी है पिछले साल के अंदर। वहीं पे कंपनी ने इस बार जो काम किया है, अगर आप देखोगे गैस डिस्ट्रीब्यूशन और इलेक्ट्रिसिटी और एयरपोर्ट्स के बिजनेस को एक्सपेंड सबसे ज़्यादा किया है। वहीं पर हम बात करते हैं यहाँ पे कंपनी और क्या-क्या करती है। अगर आप देखोगे तो अभी तक इन लोग ने क्या-क्या किया है, तो अगर आप देखेंगे तो अभी इसके पास जो ऑर्डर बुक है 200 किलोमीटर की जो ऑर्डर बुक है, मतलब रोड्स की अगर हम बात करें तो 200 किलोमीटर प्लस की यहाँ पे ऑर्डर बुक है। और उसी के अलावा यहाँ पे वाटर और डेटा सेंटर के प्रोजेक्ट्स हैं। फिर वहीं पे कंपनी छः एयरपोर्ट की बिड्स जीत चुकी है, और उसी के अलावा यहाँ पे बेंगलुरु, लखनऊ और अहमदाबाद का एयरपोर्ट ले चुकी है और बाकी भी ले लेगी। उसी के अलावा कंपनी ने यहाँ पे अनिल अंबानी से यहाँ पे मुंबई की जो इलेक्ट्रिसिटी बिजनेस था वो ख़रीदा था, तो वो उसका अभी नाम कर, अगर हम देखेंगे तो वो भी है। और अभी एक मुंबई का एयरपोर्ट भी खरीद लिया है, मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो ये सारी चीज़ें। वहीं पे इनका जो माइनिंग पोर्टफोलियो है 127 MMT का है, मिलियन मैट्रिक टन्स। तो ये सारी चीज़ें कुल मिला के company solar manufacturing core portfolio में ये कोल वगैरह का काम करती है। 50% प्लस मार्केट शेयर है माइनिंग सर्विसेज के अंदर। माइनिंग सर्विसेज के अंदर क्या होता है, बेसिकली माइंस के जब ठेके निकलते हैं तो कंपनी यहाँ पे माइंस में जो काम होता है वो यहाँ पे अडानी एंटरप्राइज लिमिटेड करती है। उसी के अलावा इन लोग ने जो वेल्थ क्रिएशन करके दी है वो बहुत ही रोबस्ट है, क्योंकि सारे बिजनेस को यहाँ पे कंपनी ने अगर आप देखोगे तो ये जो पांच डीमर्ज कंपनियां हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हो, total gas, Adani green, Adani total अगर आप देखोगे तो ये अडानी <coughs> ट्रांसपोर्ट लिमिटेड और यहाँ पे Adani Port लिमिटेड और अडानी APSEZ। तो ये सारी कंपनियां, कंपनी ने इसको ये सॉरी ये Adani Transmission लिमिटेड है। तो ये पांच कंपनियां सब यहीं से चालू हुई थी अडानी एंटरप्राइज से। तो जिन जिन लोगों ने AEL के शेयर खरीद रखे थे ना, उनको ये सब शेयर मिल जाएंगे। और आप सभी को पता है इनके Share Price में कितनी तेज़ी देखने को मिली है। उसी के अलावा कंपनी का प्रोफाइल हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ये क्या-क्या काम करती है, ये पूरा इनका बिजनेस का ओवरव्यू है जो आप देख सकते हो यहाँ पे कैसे कैसे काम होता है और ये सारी चीज़ें हैं। वहीं पे अगर आप देखोगे तो अब ये कुछ बिजनेस हाईलाइट्स है। अगर आप देखोगे तो इनका Q4 के अंदर जो वॉल्यूम था IRM के लिए, इंटीग्रेटेड रिसोर्स मैनेजमेंट के लिए, वो पिछले साल से कम रहा है, मतलब वाई ऑन वाई बेसिस पे भी कम है। और वहीं पे अगर आप देखोगे तो ये जो FY21 का वॉल्यूम है वो भी पिछले साल से कम रहा है, मतलब ये बिजनेस ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। वहीं पे माइनिंग सर्विसेज की बात करें तो वो थर्टी, थर्टी फोर परसेंट से बढ़ा है। और ये सारे जो कंपैरिजन होते हैं वाई ऑन वाई बेसिस पे होते हैं। हमें अगर क्यू ऑन क्यू पे करना है तो हम उसको एंड में करेंगे। FY21 की वॉल्यूम्स पूरे पूरे साल की वॉल्यूम्स यहाँ पे 13% से बढ़ी है माइनिंग सर्विसेज के अंदर। सोलर मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो यहाँ पे अगर आप देखोगे 95% से इंक्रीज हुआ है ये चीज़, ये वाला जो बिजनेस है, और 17% से यहाँ पे ओवरऑल इंक्रीज हुआ है। तो ये सारा क्यू ऑन क्यू बेसिस का एनालिसिस था। फाइनेंशियल हाईलाइट्स आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे किससे कितना कितना रेवेन्यू जनरेट किया गया है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो ये जो IRM का बिजनेस है उसमें 8,500 करोड़ का रेवेन्यू था जो पिछले उससे रिड्यूस हो गया है। इबिटा इनका 86% से बढ़ गया है बिकॉज ऑफ यहाँ पे CERC में जो इंडेक्स का जो इंक्रीज था उससे ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी परसेंट से CERC इंडेक्स बढ़ गया था। तो प्राइस इंक्रीजमेंट के कारण यहाँ पे ओवरऑल बिजनेस में यहाँ पे तेज़ी दिखी थी। वहीं पे अगर आप देखोगे माइनिंग सर्विसेज का भी रेवेन्यू इस बार कम रहा है और वहीं पे इबिटा के अंदर यहाँ पे two, two seventy one percent increase है बिकॉज यहाँ पे इबिटा यहाँ पे इम्पैक्टेड हो गया था 290 करोड़ के लॉस के साथ। मतलब पिछला जो इबिटा था Q4 FY20 का उसमें 290 करोड़ का कुछ एक्सेप्शनल लॉस था, उसके कारण यहाँ पे ये इम्पैक्ट हो गया था। वहीं पर अगर हम सोलर मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो यहाँ पे जो सोलर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वो इनकी सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसके अंदर 71% की ग्रोथ देखने को मिली है और यहाँ पे 925 करोड़ का इनका प्रॉफिट रेवेन्यू रहा है। इबिटा के अंदर अगर हम बात करें तो 251% का इंक्रीज है। तो लगभग तीनों के अंदर अगर आप देखोगे तो इबिटा इंक्रीज है वाई ओ वाई बेसिस पे, ना कि क्यू ऑन क्यू बेसिस पे। अगर हम रेवेन्यू की बात करें, रेवेन्यू पूरे साल के लिए यहाँ पे 38% से बढ़ा है और इबिटा यहाँ पे 175% से बढ़ा है। सोलर मैन्युफैक्चरिंग के बिजनेस से सबसे ज़्यादा परफॉर्म किया है और IRM के बिजनेस ने सबसे बेकार परफॉर्म किया है। वहीं पे की कंसोलिडेटेड फिगर्स आप देख सकते हो स्क्रीन पे। तो अगर आप देखोगे तो रेवेन्यू जो है वो यहाँ पे बिल्कुल लगभग बराबर आया है, एकदम फ्लैट ग्रोथ है। वहीं पे इबिटा अगर आप देखोगे तो 65% से कम हो गया है और नॉर्मलाइज्ड पैट अगर आप देखते हो सॉरी 65% से बड़ा है अगर आप देखते हैं। और वहीं पे अगर आप पैट की बात करें तो यहाँ पे 234 करोड़ रुपीस का पैट है जो कि यहाँ पे देखा गया है। और ये ओवरऑल यहाँ पे जो अगर आप देखोगे तो ये काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसके अंदर यहाँ पे एक एक्सेप्शनल आइटम भी है Q four F Y twenty one के अंदर, जिसके अंदर अगर हम बात करेंगे यहाँ पे जो इंटरेस्ट इनकम वगैरह हुआ है उसके उसके कारण यहाँ पे एक्सेप्शनल आइटम है। तो ये सारी चीज़ें ओवरऑल ये जो बिजनेस है यहाँ पे कंपनी ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। और वहीं पे अगर आप पूरे फाइनेंशियल्स को देखते हैं तो 900 अगर आप देखते हो तो यहाँ पे करीबन करीबन यहाँ पे अगर आप देखोगे 923 करोड़ का प्रॉफिट पुट ऑन किया है, जो कि आप पिछले उससे कंपेयर करते हैं तो ये अपना प्रॉफिट कम हुआ है। रेवेन्यू की बात करें तो रेवेन्यू भी कम हुआ है, इबिटा ज़रूर बढ़ा है। और ये सारे एडजस्टमेंट बेसिकली अकाउंटिंग एडजस्टमेंट है जिनके बारे में हम लोग ने बात किया था। यहाँ पे कुछ एक्सेप्शनल आइटम भी है 259 करोड़ का, जो कि अगर आप देखोगे तो ऊपर भी यहाँ पे करीबन 179 करोड़ का एक्सेप्शनल आइटम था। अगर आप एक्सेप्शनल आइटम को हटा दे तो 413 करोड़ का प्रॉफिट होता, बट यहाँ पे ओवरऑल ये एक डिसेंट रिजल्ट है। फिर अडानी विलमार की यहाँ पे परफॉर्मेंस है जो बेसिकली इनका एफएमसीजी वाला प्रोडक्ट है, तो अडानी विलमार की आप यहाँ पे परफॉर्मेंस देख सकते हो। वहीं पे अगर आप देखो अडानी एंटरप्राइज लिमिटेड की जो अब यहाँ पे बैलेंस शीट वगैरह की बातें हो रही है उसमें क्या क्या चेंजेस हैं वो हम लोग देख लेते हैं। तो अगर आप देखोगे तो कंपनी के जो टोटल डेप्ट है ना वो बढ़ गया है। अभी करीबन 16,000 करोड़ का डेप्ट हो गया और पहले 12,000 करोड़ का डेप्ट हुआ करता था। नेटवर्थ की बात करें कंपनी की तो कंपनी की नेटवर्थ मतलब 18,910 करोड़ की है और जिसके अंदर बहुत ही फ्लैट ग्रोथ है, मतलब इक्विटी के अंदर कुछ भी खास ग्रोथ नहीं हुआ है। तो ये मेरे को थोड़ा ख़राब लगा है। और नॉर्मली हम लोग ने बाकी दो कंपनीज में देखा था तो अच्छी खासी नेटवर्थ की ग्रोथ थी। अब आप मैं आपको सिंपल सी चीज़ समझाता हूँ कि कैसे इंपैक्ट करेगा। तो अभी इम्पैक्ट कैसे करेगा मैं आपको बताता हूँ। पिछले एक साल में अडानी का जो भाव है वो लगभग 10 गुना हो गया। इसने अगर जो अगर अपन देखेंगे तो लो बनाया था 127 का और अभी भाव चल रहा है 1200-1300 रुपये का भाव चल रहा है। अभी यहाँ पे नेटवर्थ के अंदर कुछ भी यहाँ पे चेंजेस नहीं आए हैं, बहुत ही डिसेंट चेंजेस है। तो आपका प्राइस टू बुक रेशियो जो होगा ना वो एकदम से बढ़ गया है। अगर अपन देखें इसका 1,40,000 करोड़ का मार्केट कैप है, उसको डिवाइड करेंगे 18,000 करोड़ से, तो लगभग यहाँ पे जो आ रहा है प्राइस टू बुक रेशियो वो करीबन 7 से 7.5 का आ रहा है, जो कि थोड़ा यहाँ पे एक्सपेंसिव वैल्यूएशंस है और यहाँ पे डेप्ट का फिगर भी ख़राब है। तो यहाँ पे एक बहुत ही डिसेंट रिजल्ट नहीं है। और अपन ने देखा कि यहाँ पे जो जो परफॉर्मेंस थी दो तीन बिजनेस के अंदर वो अच्छी नहीं थी। ये वाई ऑन वाई की बात है। अगर अपन इसे क्यू ऑन क्यू बेसिस पे करते हैं ना तो और ज़्यादा अपने को चीज़ें मिलेंगी। अभी ये ई एस जी परफॉर्मेंस है जिसके अंदर कुछ खास होता नहीं है, कंपनी अपने वो सारे सी एस आर एक्टिविटीज़ की बातें करती रहती है, वो सारी चीज़ें। फिर माइनिंग सर्विसेज के अंदर यहाँ पे थोड़ी बहुत यहाँ पे और ऑपरेशनल डिटेल्स दी गई है और यहाँ पे ये कंसोलिडेटेड सेगमेंट रिजल्ट्स हैं जो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। और बा, बाकी थोड़ी बहुत यहाँ पे अभी अगर आप देखना चाहते हैं कंपनी के रोड प्रोजेक्ट्स की लिस्ट, तो ये कंपनी के रोड प्रोजेक्ट्स है जो आप यहाँ पे देख सकते हो। उसी के अलावा कंपनी के ये बाकी प्रोजेक्ट्स की लिस्ट है, कोल माइनिंग वगैरह के जो प्रोजेक्ट्स हैं ये अभी अगर आप देखोगे तो इनमें से जो जो ऑपरेशनल होते हैं ना उनसे यहाँ पे इनकम होती है और जो अंडर डेवलपमेंट है उसके अंदर यहाँ पे अभी भी कंपनी यहाँ पे पैसा खर्च करती है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये सारे जो प्रोजेक्ट स्टेटस है ये अभी ये सब रोड्स बना रही है और ये सारे काम है। ओवरऑल ये अडानी के एयरपोर्ट्स की लिस्ट है। अभी अडानी ने काका एयरपोर्ट खरीद लिए तो लगभग एक दो तीन चार पाँच छः सात जगह कंपनी के पास अब एयरपोर्ट आ चुके हैं और जो कि बहुत ही शानदार है। इनका अगर आप देखोगे तो ये डोमेस्टिक कस्टमर्स और अगर आप देखोगे तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे कैसे कैसे काम कर रही है। 200 मिलियन इनका कस्टमर बेस हो चुका है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं। अभी हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो बात होती है ना वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है अपने लिए यहाँ पे क्यू ऑन क्यू बेसिस पे इसका एनालिसिस करना, तो वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वहीं पे आपको एक्चुअल बिजनेस की परफॉर्मेंस पता पड़ेगी। तो चलिए हम लोग अब क्यू ऑन क्यू परफॉर्मेंस को देख लेते हैं। उससे पहले हम लोग कुछ एक अपडेट देख लेते हैं। डिविडेंड जो दिया गया है कंपनी ने एक रुपये का डिविडेंड दिया है। पच्चीस सौ करोड़ की यहाँ पे एक डेप्ट रेजिंग यहाँ पे कंपनी अप्रूव करती है। मतलब अगर आप देखोगे जो डेप्ट अभी भी जो बढ़ गई थी बारह हज़ार करोड़ से सोलह हज़ार करोड़ डेप्ट हो गई थी, उसमें अभी यहाँ पे और अब पच्चीस सौ करोड़ का डेप्ट उठाना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। अगर आप देखते हैं तो ये ओवरऑल कंपनी की डेप्ट की पोजीशन है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये कैसे कैसे डेप्ट के अंदर चेंजेस आए हैं। ऑलरेडी हम लोग ने आपको बताया था, बट फिर भी आप यहाँ पे बैलेंस शीट में भी देख लीजिए। और अगर हम बात करते हैं वो जो नेटवर्थ अगर आपको देखनी थी तो नेटवर्थ कहाँ से आती है, तो ये देखिए ये होता है टोटल इक्विटी का नेटवर्थ का टोटल जो होता है उसे नेटवर्थ कहा जाता है। अगर आप बात करते हैं यहाँ पे रिजल्ट्स की, फाइनेंशियल रिजल्ट्स की क्यू ऑन क्यू बेसिस पे अगर आप देखेंगे तेरह हज़ार छः सौ करोड़ का यहाँ पे रेवेन्यू है। अगर आप देखें पिछले पिछले क्वार्टर से कंपेयर करते हैं तो ये रेवेन्यू बढ़ा है। अगर हम प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें कंपनी के लिए तो यहाँ पे 332 करोड़ का प्रॉफिट है, बट यहाँ पे जो 343 करोड़ का पिछले क्वार्टर में प्रॉफिट था। अब इसके कारण, इसका कारण के पीछे क्या है तो मैं आपको बता दूं, एक एक्सेप्शनल लॉस वगैरह कंपनी ने बुक किया है जो थोड़ा बहुत अगर आप देखोगे तो वो 179 करोड़ का एक्सेप्शनल लॉस है जो यहाँ पे कंपनी ने कुछ इंटरेस्ट वगैरह का रिवर्सल है उसके कारण किया है। ओवरऑल अगर आप देखते हैं तो क्यू ऑन क्यू परफॉर्मेंस भी अच्छी है और यहाँ पे वाई ऑन वाई बेसिस पे भी अगर आप देखते हो तो परफॉर्मेंस थोड़ी डिसेंट है, बट क्यू ऑन क्यू पे कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया है और वाई ऑन वाई पे थोड़ा खराब परफॉर्म किया है। ओवरऑल आप यहाँ पे देखते हो तो इसका जो ईपीएस है वो आप यहाँ पे देख लीजिए केवल आठ रुपये का ईपीएस है। तो मतलब आप देखोगे तो पी कैलकुलेट करना है ना तो आप चौक करने रह जाओगे। अभी इसका भाव बारह सौ लगभग चल रहा है, तो यहाँ पे अगर आप पी इसको कैलकुलेट करने गए तेरह सौ का भाव है, चलिए बारह सौ सत्तर का भाव है, उसको अगर अपन करते हैं यहाँ पे डिवाइड बाई एट तो 158 के पी का स्टॉक है। अब देखो पी का मतलब मैं वापस समझा देता हूँ, आप क्या कर रहे हो, आप आठ रुपये कमाने के लिए ट्वेल्व सिक्सटी सेवन रुपीज़ देते हो। ये पूरी स्कीम है, मैं आपको ऐसा समझा देता हूँ एकदम सिंपल भाषा में। आप साल में आठ रुपये कमाने के लिए बारह सौ सत्तर रुपये दे रहे हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं और ओवरऑल ये सारा एनालिसिस था। वहीं पे अगर हम थोड़ी बहुत प्रेस रिलीज में यहाँ पे जो मैनेजमेंट के कमेंट्स होते हैं वो जान लेते हैं, उसमें क्या क्या बोला गया है। और ये अडानी एंटरप्राइज लिमिटेड वैसे कंपनी बहुत अच्छी है, बट यहाँ पे वैल्यूएशंस के टर्म में बहुत ज़्यादा हो चुका है। वहीं पे अगर आप देखोगे फाइनेंशियल हाईलाइट्स ऑलरेडी हम लोग ये सारी चीज़ देख चुके हैं।
अभी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे अडानी के जो चेयरमैन है ग्रुप के, अगर आप देखेंगे गौतम अडानी, उनका क्या कहना है कि कंपनी ने बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दी है और उसी के अलावा यहाँ पे इनकी जो सक्सेस है, यहाँ पे कंपनी एक्सपेंड हो चुकी है रोड, वाटर, एयरपोर्ट्स में और वही यहाँ पे अब आगे बिजनेस चलेगा। Exciting business related to solar manufacturing, mining and airports are excellent examples of Adani group. तो ये सारी चीज़ें हैं। अभी यहाँ पे कंपनी ने ओवरऑल यहाँ पे कोई आउटलुक नहीं दिया है कि यहाँ पे क्या-क्या होने वाला है। जैसे कि हम लोग ने उसमें देखा था कि जो अडानी का वो वाला बिजनेस था, टोटल गैस का जो बिजनेस था, उसके अंदर सॉरी अडानी पोर्ट्स के अंदर यहाँ पे कंपनी ने आउटलुक दिया था कि आने वाले टाइम में कैसे परफॉर्म करेगी। तो ये सारी चीज़ें थी। बट मैं आपको बता दूं कि ये जो कंपनी है ये बेसिकली इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड कंपनी है जो कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन के कारण यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपैक्ट होती है। तो ये सारी चीज़ें थी। अभी अगर हम बात कर लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न की और थोड़ी बहुत और वैल्यूएशंस वगैरह की सारी चीज़ें और टेक्निकल एनालिसिस वगैरह जान लेते हैं कि कंपनी यहाँ पे ओवरऑल कैसा परफॉर्म कर रही है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो शेयर होल्डिंग में यहाँ पे हाईएस्ट है, प्रमोटर का जो स्टेक है वो सबसे ज़्यादा है, 74% मैक्सिमम स्टेक होता है। और ये सबसे बड़ा रीज़न होता है। देखो बाजार में अगर शेयर ही नहीं मिलेंगे तो यहाँ पे ऑब्वियसली डिमांड ज़्यादा होती है। एक बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ। मान लो जैसे अभी ऑक्सीजन की बहुत कमी चल रही है, तो कैसे अपन ने देखा कि ऑक्सीजन का भाव यहाँ पे बढ़ गया है, ठीक है। वैसे ही अभी यहाँ पे क्या होता है कि 74% शेयर तो यहाँ पे कंपनी के प्रमोटर्स के पास है, फिर थोड़े बहुत जो बड़े इन्वेस्टर होते हैं जो बेचते नहीं है, ठीक है। तो लगभग पिचासी प्रतिशत या फिर 90% शेयर तो बाजार में ट्रेडेबल ही नहीं है। अब वो 10% के लिए पूरी जनता यहाँ पे लगी हुई है, तो उनको जब यहाँ पे उसको चेज करने जाती है तो यहाँ पे Share PRICE की जो डिमांड बढ़ने, शेयर की डिमांड बढ़ने के कारण यहाँ पे प्राइस में सबसे ज़्यादा तेज़ी आती है। और ये एक सबसे ज़्यादा देखा गया है डीमार्ट वगैरह या फिर रुचि सोया, इन सब में यही सब चीज़ें देखी गई थी। वहाँ पे क्या होता था कि शेयर ही बाजार में इतने कम होते थे कि उसकी डिमांड यहाँ पे वो शेयर बाजार में बहुत कम होते थे और इस कारण डिमांड बढ़ती थी और share price automatically euphoria create हो जाता क्योंकि नंबर ऑफ शेयर्स बाजार में बहुत कम है। एफ I I की बात करें, मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि ये जो फंड्स है, इलारा, क्रेस्टा, अल्बुला, ए पी एम एस और वेस्परा, ये जो बड़े-बड़े जो ये 4-5 फंड है ना, इनका मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट, सारा का सारा इन्वेस्टमेंट इन लोग का अडानी के ग्रुप्स में ही है। और इन पे मैं अगर बताऊं, ये कोई ब-, ब-, बड़े फंड नहीं है, इनमें से जैसे इलारा वगैरह है तो उन पे तो एक बार सेबी की यहाँ पे ऑलरेडी यहाँ पे जांच वाँच भी चल रही है, तो इनका सारा पैसा अडानी के उसमें ही लगा हुआ है। तो ये आप इसको ये मत सोचिए कि इतने बड़े फंड ने लगा रखा है तो बहुत अच्छी बात है, वो केवल अडानी के ग्रुप में ही लगाते हैं। डी I S की बात करें तो यहाँ पे कोई मेजर डी I I अब रहा नहीं है। डी I S ने अपना स्टेक यहाँ पे कम कर लिया है 1.24% से। पब्लिक के अंदर अगर आप देखोगे तो भी यहाँ पे कोई बड़ा शेयर होल्डर नहीं है। अगर आप एफ I I का स्टेक भी देखते हो तो यहाँ पे एफ I I ने स्टेक बढ़ाया है। तो ये सारी चीज़ें मैं हर बार बोलता आया हूँ कि कभी भी अपने को किसी भी बड़े शेयर होल्डर का यहाँ पे ट्रेडिंग पैटर्न कॉपी नहीं करना होता है। आप उन, वो अगर कोई खरीदता है तो अच्छी बात है, बट यहाँ पे अपने को अपना यहाँ पे थोड़ा बहुत एनालिसिस करना रहता है। नहीं तो क्या होता है कि क्या है कि अभी जैसे मान लीजिए हम बात करते हैं इलारा अपॉर्चुनिटीज़ फंड की, अब वो तो लाखों करोड़ों के काम करते हैं और अपन 1 लाख रुपए का भी काम नहीं करते। अब उसको अगर एक शेयर में अगर चंपत लग भी गई तो कुछ नहीं होगा, बट अपने अगर 1 लाख रुपए पिट गए तो अपन यहाँ पे पूरा का पूरा अपना ट्रेडिंग पोर्टफोलियो हिल जाएगा, ठीक है। उसके अलावा एक और बात जो मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसके अंदर जो प्लेज शेयर है वो बहुत ज़्यादा होता है। ओवरऑल ये अगर आप देखोगे तो यहाँ पे प्लेज जो अभी बचा है, यहाँ पे अभी केवल छः प्रतिशत ही प्लेज रह गया है, जो यहाँ पे कंपनी एक काबिल तारीफ है। जहाँ पहले थर्टी थर्टी सिक्स परसेंट प्लेज हुआ करता था वो अब धीरे धीरे डिक्रीज हो गया है। तो ये सारी चीज़ें थी <coughs> और ये ओवरऑल अच्छी बात है। टेक्निकल एनालिसिस की बात करें तो यहाँ पे ये एक स्टॉक ओवरबॉट जोन में आ चुका है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे टेक्निकली यहाँ पे ये ओवरबॉट जोन में है और यहाँ पे इसका जो मोमेंटम है वो यहाँ पे काफ़ी स्ट्रांग है अगर आप देखते हैं। और यहाँ पे अगर रेजिस्टेंस लेवल की बात करें तो सबसे बड़ा जो रेजिस्टेंस लेवल है 1293 का है और जो सपोर्ट लेवल है वो 1236 का है। तो अगर आप यहाँ पे जो भाव देखोगे 1267 चल रहा है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अब यहाँ पे आ जाते हैं राय पे। मेरी क्या राय है, देखिए जिन लोग के पास शेयर है ना वो इसको होल्ड कर ले, या फिर मेरी राय तो यही रहेगी एक बार आप बेच दीजिए। क्यों? क्योंकि जो अपना Q1 होगा ना वो थोड़ा ख़राब होगा। कोविड नाइन्टीन ने पूरी बैंड बजा के रख दी इकोनॉमी की और ये इंफ्रास्ट्रक्चर बेस्ड कंपनी है। अगर यहाँ पे लोग बाग काम ही नहीं कर रहे, कैसा रोड का काम होगा, कैसा एयरपोर्ट चलेगा, आप देख लीजिए ना, यहाँ पे फ्लाइट्स ही कम हो गई तो वो जो एयरपोर्ट बिजनेस ही ख़राब है। माइनिंग बिजनेस कब चलता है? जब पूरी इकोनॉमी काम करती है। तो ये जो बिजनेस है ये अगर लॉकडाउन रहता है ना तो अडानी एंटरप्राइज को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पे Q1 result जो रहेंगे ना वो थोड़े ख़राब रहेंगे। हमने ऑलरेडी देखा कंपनी की परफॉर्मेंस ओवरऑल बहुत ही ठीक ठाक थी। Share PRICE जितना बढ़ रहा है ना उतना बिजनेस नहीं बढ़ रहा है। बिजनेस एक्सपैंड हो रहा है बट बिजनेस वैसे नहीं बढ़ रहा है। और यहाँ पे एक और बात रहेगी कि मैं आपको यही बोलूँगा कि आप एक बार प्रॉफिट बुक कर लें। यहाँ पे करीबन तेरह सौ रुपये तक के लेवल्स देख लीजिए। और जैसे ही यहाँ पे Share PRICE गिरता है, थोड़ा बहुत लॉकडाउन और आगे बढ़ता है, तो यहाँ पर एक आपको अच्छा मौका मिलेगा ग्यारह सौ हज़ार रुपये के आसपास यहाँ पे अगर आपको मिलता है तो ये एक बाइंग लेवल्स रहेंगे। शॉर्ट टर्म के लिए मैं आपको कोई भी ट्रेड नहीं बताऊंगा क्योंकि रिजल्ट उतने अच्छे नहीं है कि यहाँ पे कोई अच्छा एक मूवमेंट दिखे रिजल्ट के कारण, मोमेंटम के कारण। यहाँ पे एक मेरी एक इंपॉर्टेंट बात रहेगी कि अडानी एंटरप्राइज लिमिटेड के अंदर बहुत सारे नए नए बिजनेस चालू हुए हैं जिनकी वेल्थ क्रिएशन आने वाले टाइम में दिखेगी। बट यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि उसका जो मार्केट कैप है वो सारी चीज़ें, मतलब जो बाजार ने इन सभी चीज़ों को ऑलरेडी डिस्काउंट कर लिया है कि यहाँ पे अडानी के एयरपोर्ट यहाँ पे पाँच साल में इतने हो जाएंगे, एयरपोर्ट बिजनेस ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, सोलर मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस इतना बढ़ जाएगा। तो ऑलरेडी ये Share PRICE ने इतना तेज़ी दिखा दी है कि वो अगले पाँच साल के बिजनेस और अर्निंग्स को भी यहाँ पे डिस्काउंट कर चुका है। तो आप कभी भी ये मत देखिएगा कि भैया अगले मान लीजिए अगर Q2 Q3 में अपनी सिचुएशन सुधरती है और अगर अडानी एंटरप्राइज कोई और बड़ा करता है तो अगर उसकी अर्निंग्स और रेवेन्यू बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं, मान लीजिए बीस प्रतिशत से बढ़ते हैं, तीस प्रतिशत से बढ़ते हैं, तो आप कभी ये मत देखिएगा कि भैया ओ अब मज़ा आएगा, अब दस बीस परसेंट और शेयर भागेगा। Share PRICE ऑलरेडी भाग चुका है, इतना ज़्यादा नहीं भागना चाहिए था। इसका वैल्यूएशन देखो, ये 150 लगभग 74 150 पे अपन ने देखा कितने 158 के पी पे ट्रेड होने वाला शेयर है, जो कि शायद one of the most expensive stock है।
और यहाँ पे डेप्ट बढ़ रही है कंपनी की, नेटवर्थ के अंदर कोई भी इंक्रीज नहीं है। तो ये सारी चीज़ें और ये वैल्यूएशंस वगैरह मेरे को थोड़े नहीं जमते, तो मैं आपको राय दूंगा कि आप इससे थोड़ा दूर रहिए। ये था पूरा अडानी एंटरप्राइज पे एनालिसिस, ये सारी चीज़ें थी। अब जैसे इसकी कॉन कॉल की अपडेट्स आएंगी, जिसमें हो सकता है मैनेजमेंट थोड़ा बहुत आउटलुक दे, कोविड नाइन्टीन रिलेटेड अपडेट्स दे, तो हम लोग उसको पिन कमेंट्स में यहाँ पे अपडेट कर देंगे। और Telegram चैनल से आप हमारे जुड़ जाइए, जो कि मार्केट टिकर है, जिसके अंदर ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आवर्स यहाँ पे सारी बाजार की खबरें ऑटोमेटेड फीड के थ्रू यहाँ पे अपडेट हो जाती है सभी बड़े बड़े न्यूज़ सोर्सेज से। तो Telegram में हम लोग अपडेट कर देंगे और पिन कॉमेंट में भी डाल देंगे। किसी भी तरह का अगर आपको कोई डाउट है बाजार से रिलेटेड, तो आप हमें लिंक के डिस्क्रिप्शन में एक नंबर दे रखा है seven zero one four six one eight nine seven zero पे आप हमें यहाँ पे अपनी जानकारी और क्वेरी यहाँ पे डाल सकते हैं, तो हम लोग इसका रिप्लाई कर देंगे। और अगर आपको कोई भी स्टॉक करवाना है एनालिसिस, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा हमारे चैनल को, इतना डिटेल वीडियो हमने आपके लिए बनाया है। मैं मानता हूँ अडानी एंटरप्राइज के बारे में आज आप सब कुछ जान चुके होंगे, तो ये सारी चीज़ें थी। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शेयर कीजिए ये वीडियो अडानी एंटरप्राइज के सभी शेयर होल्डर्स के साथ।